हेलो फ्रेंड्स एंड वेल्कम टू रेकॉन ऑनलाइन क्लासेश दोस्तों इंजिनियरिंग सर्विसेश 2018 में हर स्टुडेंट का यही ओपीनियन था कि पेपर लेंदी था यह कहें कि उनकी प्रेक्टिस नहीं थी लेंदी कैलकॉलेशन करने की और बहुत से इस्टूडेंट का पेपर छूट गया या कोशन आते हुए भी वो नहीं कर पा रहे थे क्योंकि वो lengthy calculation में फस गए थे similar चीज gate में हो रही है virtual calculator की habit नहीं होती है समय बहुत लगता है और आपकी rank में effect पढ़ने लगता है इस calculation part का तो दोस्तों वो student ज्यादा successful हो रहे हैं जिनकी calculation अच्छी है या मैं ये कहूँ कि उनका approximation बहुत अच्छा है जो student approximation अच्छा कर पा रहा है वो engineering services और gate में higher rank ला पा रहा है तो आज हम सीखेंगे कि आप किस तरीके से अपना approximation को और precise कर सकते हैं मैं ये कत्ते ही नहीं कह रहा हूँ दोस्तों कि आज जो मैं आपको method सिखाऊंगा आप उससे exact answer निकाल सकते हैं और उस golden rule को follow करके आप approximation में और अच्छा कर पाएंगे तो आईए एक question के थूँ इसको समझते हैं approximation को कि आपको एक question आया 455 divided by 97 अब सभी लोग इसमें क्या करते हैं कि 455 को 100 से divide करके 4.55 answer बता देते हैं लेकिन जब उनकी option पे नजर पढ़ती है तो option में क्या दिखता है उनको the option are 4.55 4.60 4.65 and 4.7 now student confused हो जाता है अब इसका 4.55 तो answer नहीं है लेकिन इन तीनों में से answer क्या है ये student पता नहीं लगा पाता है या तो वो इस question को छोड़ देता है जो उसने पूरी मैनत की है उस पे या वो 97 से divide करने में बहुत जादा time लगा के अपना जो precious time है exam में उसको waste कर देता है अगर आपको approximation आता है तो आप बहुत easily इसका answer पता कर सकते हैं कि right answer इन तीनों में से कौन सा होगा क्योंकि होगा इन तीनों में से ही कोई एक right answer लेकिन उस right answer तक कैसे पहुँचा जाए वो rule बताने के लिए मैं आप से सिर्फ एक request करूँगा कि पहले किसी भी चीज का 1% निकालना तेजी से सीख ले this is the very important part आप 4.55 का 1% अगर तेजी से निकाल पाते हैं तो ये मेरा method बहुत ही effective रहेगा तो अगर आप देखें तो 4.55 का 1% कितना होगा दोस्तो इट विल बी 0.0455 ये आपको तेजी से आना चाहिए then my method will work perfectly fine for you और आप answer के और नस्दीक और more accurate पहुँच पाएंगे तो सिरफ एक requirement है दोस्तों कि आप 1% किसी भी value का तेजी से निकाल पाएं और इसके साथ एक request और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो like बटन दबाएं सब्सक्राइब करें और साथ में अपने दोस्तों को जरूर बताएं बैल आइकन दबाएंगे तो आपको सारे रैकॉन की information जो हम वीडियो अप्लोड करते हैं वो आपको notification के थूरू मिल जाएगी रैकॉन इसी तरह online वीडियो प्रोवाइड कर रहा है दोस्तों civil engineering और engineering services के non technical part के लिए जो आप घर बैठे तयारी कर सकते हैं किसी भी समय कोई जरूरत नहीं है कि आप दोफेर में गर्मी में classes में बैठें और पढ़ाई करें आप अपने घर में आराम से laptop या PC के सामने बैठके अच्छी coaching पा सकते हैं थूरू रैकॉन वीडियो ज़्यादा information के लिए नीचे दिये गए रैकॉन के number पे आप WhatsApp कर सकते हैं या हमारी website विजिट करके भी ज़्यादा information ले सकते हैं तो दोस्तो देर किस बात की चीजों को अपने control में लाईए दूसरे के हिसाब से मत पढ़िये कि 4-6 class होगी या 2-8 class होगी 10-10 गंटे तक classes चल रही है और बच्चे परेशान हो रहे हैं तो हमारी ये कोशिश है कि हम घर बैठे student को videos दे सकें तो चलिए दोस्तो coming back to the topic अब हम उस golden rule को discuss करेंगे कि वो golden rule क्या है the golden rule here is this the answer will increase or decrease in same percentage as denominator increase or decrease इसका क्या मतलब है मैं आपको उपर दिया जो question था उसी से समझा देता हूँ 455 divided by 97 tough one हमने approximation किया 455 divided by 100 answer किता है 4.55 लेकिन हमारे option तो ऐसे थे नहीं तो हम लोग क्या करेंगे अब मेरा method और golden rule follow होता है अब आपने क्या किया दोस्तों denominator को कितना percent बढ़ाया तो approximately आपने 3 percent denominator को increase किया you have increased the denominator by 3 percent तो आप अपने answer को भी 3 percent increase कर देंगे तो अब आपका real answer क्या होगा दोस्तों 1.03 into 4.55 लेकिन ऐसा करना नहीं है यह सिर्फ मैंने आपको समझाने के लिए लिखा है आप क्या करेंगे 4.55 में 3 percent add कर दीजे अभी अभी मैंने आपको बताया कि 4.55 का 1 percent निकालना आपको आ जाना चाहिए वो कितना होगा 0.0455 अब इसका 3 percent निकालना है तो मैं पूरी calculation नहीं करूंगा दोस्तों मैं simple सा कह सकता हूँ कि this value will be approximately equal to 0.135 बहुत simple है इस multiplication को करना इस number को छोड़ दीजे और सिरफ simple सा multiplication कर दीजे तो 0.135 इसमें आप 0.135 add कर दीजे इसको भी छोड़ दीजे क्योंकि हमें तो 2 decimal तक की काम करना है तो आपको answer क्या मिला दोस्तों 4.68 अब आप options में जाईए option में 4.68 आपको कहां मिल रहा है यहाँ पे this is the right answer अब आप अपना calculator उठाईए 455 को 97 से divide करिए आप दीखिएगा कि आपको right answer क्या मिलेगा आपको right answer मिलेगा 4.690 तो आप कितना नजदीग answer के पहुँच गए और आपने क्या किया सिरफ एक golden rule को follow किया the answer will increase or decrease in same percentage as denominator increases or decreases मैं इसी को उल्टा ले लेता हूँ दोस्तों 455 divided by 103 अब आप क्या करेंगे answer बहुत simple है आप पहले 100 से divide कर दीजिए जैसा आप हमीशा करते आए हैं आपका answer आगया 4.55 अब अगर आप देखें तो again आपनी 3% का value को decrease किया है तो इस value को भी आप 3% से decrease कर दीजिए तो आप क्या करेंगे 0.135 इसमें से subtract कर दीजिए इसको छोड़ देते हैं तो हमें कितना मिला दोस्तो 4.42 ओके अब आप 455 को 103 अपनी calculator में करिए आपको right answer क्या मिलेगा आपको right answer मिलेगा दोस्तो 4.417 इस इत ओके और हमारे approximation से answer किता आया है 4.42 So near So near to the answer सिरफ इस golden rule को follow करिए The answer will increase or decrease in same percentage as denominator increases or decreases बहुत ही अच्छी चीज है आप थोड़ा सा practice करिए percentage fast calculate करिए देखिए आपकी accuracy level कितना बढ़ जाएगा मैं कुछ और example लेके आपको अपना point prove भी कर देता हूं और ये rule समझा भी देता हूं एक question लेते हैं 100 divided by root 3 काफी common है exam में काफी बार हमें इस तरी की values मिलती है और अब हम क्या करें तो अगर आप इसको देखें तो 100 divided by 1.732 हर कोई जानता है root 3 की value ये होगी अब इसका approximation कैसे होगा तो हम इसको approximately कर देते हैं 100 divided by 2 तो हमें answer किता मिला 50 अब आप देखें 1.732 से आपने 2 जाने में आपने कितनी value बढ़ा दी 0.27 approximately क्योंकि 1.732 में अगर आप 0.27 add करते तो आपको 2 मिल जाता अब 1.732 का 0.27 कितना है तो अगर आप देखें दोस्तों तो इसका 10% कितना आएगा इसका 10% approximately 0.17 आएगा ठीक है और आपने बढ़ाया है 0.27 तो ये approximately अगर हम देखें तो आपने 15% value को बढ़ा दिया अब आप 50 का 15% जो है उस value को बढ़ा दीजिए क्योंकि आपने denominator भी बढ़ाया है तो आपको ये answer भी क्या करना पड़ेगा 15% add कर देना पड़ेगा अब 50 का अगर आप 15% देखें तो ये करीब करीब 7.5 आता है तो आपका इसका answer क्या हुआ exact 57.5 अब आप calculator में करके देखिए कि 100 divided by root 3 का answer क्या आता है it will be 57.73 so near to the answer आप देखिए आप कित्ता नजदीक चलेगा है सिरफ आपको एक rule follow करना है और आपको कहीं पे भी गलती नहीं होगी अब एक question और ले लेते हैं 108.75 divided by 227 how to do the approximation बहुत simple है दोस्तों आप इसको 200 कर दीजे तो 108.75 numerator को मत छेडिएगा सिरफ denominator को छेडिएगा इसको 200 कर दीजे तो आप देखेंगे कित्ता आउसर आएगा इसको 0.75 कर देता हूँ 0 दोनों हटा देता हूँ और अब 2 से divide कर दीजे what you will get you will get 54.37 approximately ओके तो अब आप देखें तो आपने यहां से यहां में क्या किया है 27 value reduce किये 227 का 27 अब अगर आप देखें तो 227 का 27 कितना होगा तो 227 का 10% 22 होगा दोस्तों तो 10% तो हो गया अब बचा 5 तो 5 approximately 3% यह 5% होता है मैं 3% ले लेता हूँ इसको तो approximation में इसको मैं 13% कर देता हूँ यानि कि मुझे यहां में से 13% of 54.37 minus करना है अब आप बोलेंगे 13% निकालना तो tough है बिल्कुल tough नहीं है दोस्तों सबसे पहले तो 10% निकाल दीजिए तो 54 का 10% अगर आप निकालेंगे तो वो हो जाएगा 5.4 तो यह 5.4 minus हो गया तो अगर आप इसको पहले minus कर दीजिए what you will get मैं इसको हटा देता हूँ तो you get this value as 9 this value as 8 and this is 48.9 अब मुझे 3% और करना है तो मैं इसको 54.37 नहीं लेता हूँ 50 का 3% लेता हूँ तो 1.5 और आगया तो 1.5 और minus कर दीजिए so what you get you get 47.4 अब आप calculator में देखिए यह value का answer क्या आता है this comes as 47.9 so निया 47.9 आता है और हम कहां पहुँचे हैं दोस्तो 47.4 पे हम बहुत ही नजदी है so this is a very good trick equation और just to motivate you कि आप इसको और अच्छे से कर सके 7.87 divided by 107 अब आप क्या करेंगे बहुत ही simple है दोस्तो इसको 100 से divide कर दीजिए time waste मत करिए 100 से divide लिखने का 7.87 अब आप देखिए तो इस value का आप अगर 7% reduce कर देंगे तो आपको answer मिल जाएगा तो अगर आप 7.87 में 8 कर देता हूँ तो 8 का 7% किता होगा दोस्तो 8 का 7% हो जाएगा 0.56 तो 0.56 यहां से minus कर दीजिए you will get this value as 7.31 अब आप अपनी calculator में करिए 787 divided by 107 तो you will get this value as 7.35 और आपका approximation किता हो रहा है 7.31 So fast आप बहुत तेजी से यह सारी calculation कर सकते हैं बिना time कवाएं मैं एक और example दे दूँ दोस्तों आपको यह example है 10340 divided by 82 ओके अब आप क्या करेंगे अब आप इसको बहुत simply कर सकते हैं आप इसको कर दीजे 10340 divided by 100 So what you get you get 103.4 अब आपने value को कितना increase किया अगर आप इसको 82 से लें तो इसका 10% होता है 8.2 Is it okay और 20% होगा 16.4 आपने कितना increase किया है दोस्तो 18 यानि कि 20% से थोड़ा ज्यादा approximately 22% इसमें आप 22 add कर दीजे क्योंकि आपने 82 से 100 जाने में value increase की थी तो what you will get you will get this as 125.4 अगर आप इसकी exact value निकालें दोस्तो calculator से तो ये value आएगी 126.09 So easy सिर्फ एक चीज आपको याद रखनी है वो ये दोस्तों कि मैं इसको रप कर देता हूं the answer will increase or decrease in same percentage as denominator increases or decreases this is the golden rule जिस से आप अपने approximation को बहुत अच्छे से कर सकते हैं So thank you friends keep enjoying your engineering and प्ывать एक बादे पन्ह सरा पन्ह से कर दोस्तों कर